नवस्कार दोस्तों टेक्निकल फार्मिंग में आपका फिर से स्वागत है मैं जिस खेत में खड़ा हूँ ये दो एकड़ का खेत है और बारा से पंदरा तरह की सब्जियां यहां लगी हुई है सीजनल सब्जियां और बिना किसी रासायने खाथ बिना किसी केमिकल और पेस्टिसाइड के और गैनिक तरीके से उगाई हुई है ये खेत है एक क्रशी अधिकारी का जो पहले पेस्टिसाइड कंपनी में काम कर चुके हैं और पेस्टिसाइट कंपनी में काम करते हुए उन्हें पदा चला कि हम बिना किसी केमिकल के भी सब्जियां और्गैनिक तरीके से उगा सकते हैं यही सावित करने के लिए इन्होंने एक डेमो माडल खड़ा किया और यहां पर 12-15 तरह की सीजनल सब्जियां लगी हुई है प्योर और्गैनिक तरीके से बिना केमिकल के हम आपको उस किसी अधिकारी से मिलवाएंगे और पूरी जानकारी लेंगे कि बिना किसी खाद के और्गैनिक तरीके से सब्जियां अच्छी कैसे उगाएं क्योंकि यदि हमने केमिकल डालना छोड़ दिया तो दो फायदे होंगे किसानों का खर्च कम होगा और उबोगताओं को शुद्ध सब्जिया मिलेंगी हमारा भी यह उद्धे से है कि किसानों का खर्च कम हो और उबोगताओं को शुद्ध सब्जिया मिलें तो इंटर्व्यू को पूरा जरूर देखें जिससे दोनों का लाब हो नमसकार किसासम साथियों जैसा कि आप देख हुह जैसा कि उसके अंदर रू में निया की प्रतिकों से अपर रहेut सबसे OP दूनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में काम किया बनाने वाधी कंपनीust पेस्टिसाइड बेचने की सत्य में जयते प्रोग्राम में भी काफी लोग देख चुके हैं कि उसमें जो दिखाएगा था उसी तरीकी से बिल्कुल वही सत्य होता है जो रिक्मेंडेशन वेगानिकों की तरफ से आती है कि इसमें 50 ml से काम चल जाएगा उस 50 ml की बजाए हम ज उसमें और में डIP दल देता है इस तरह करते क्या होता है कि जो भी कीट होते हैं वह जो 찌ने से है लेकिन उसको नसा नहीं होता है कीटों को भी ज्यादा जहर देने से प्रती रोधता परति जो पूछके यह एक नेक्सस है जो चलाया जा रहा रहा है कमपनियों के से बात क्या होता है अपने आप ही नीम lagi होता है उससे भी यही सारे कीट मर जाते हैं अगर हम बात करें जहर की नायरे बहुत Menter कीट ऐसे होते हैं जो कि स्भस्में में में waking past Hoje को अगर ऑपया नहीं होते हैं पिंदर कीट ही हमारी दूस्मन कीट होते हैं उनको भीखा जाते हैं आप जो मेरा खेट देख रहे हैं इसमें दस से बारा तरह की सब्सक्राइब करते हैं और इसमें आप देखेंगे तो टोटली ओर्गनिक तरीके से यह सारा किया हुआ है अगर बात करें तो जहर कम होगा और जो टेस्ट आप बहुत सारे लोग कहते हैं कि बिना पेस्टिसाइड के और बिना रासायनी खादों के खेती नहीं हो सकती खासकर वह भी सब्सक्राइब कि तो आप देखी रहें मैंने किसी भी सूरत में अपने खेत में इंट्री बेहन कर रखी है जिस तरह से ना तो रास अजर आता हो तो आप समय में देख सकते हैं सिवाए खरबूजे में थोड़ा नुक्सान हुआ वो नुक्सान दस से बारा प्रसेंट हुआ है उसका फायदा यह हुआ कि इसके अंदर कीटना सक नहीं डले वे थे मेरे कुछ साथी जिनोंने किसी के मादम से आये थे सद्धिया के अंदर खपा सकते हैं या मारे साथी उट ले सकते हैं मेरे को अच्छा दाम उफ़र करके गये हैं उसके अलावा जो शाषसी यह ऑली इसको उचे दाम पर खरीजने के लिए यह तैयार है इस हिसावजे मेरे वी साथ से पांच लाग यह आसपास कार हुँ उसके अलावा अब कर्सिया दिकारी होने के नाते मेरा एक ही आप लोगों से अनुरोद है कि रसाइनी खादों को और रसाइनी कीट नासकों को आप कम से कम परियोग में लें ताकि एक तो किसान की आये में जो कटोती होते हैं वो नहीं होगी दूसरा पैदावार धीरे पर आके अपने आप ही की का कंट्रोल होना शुरू हो जाता है और पैदावार भी बढ़ जाती है तो जैसा सत्यवान जी ने बताया बिना किसी कैमिकल के भी अच्छी सब्जियां उगाई जा सकते हो सकता है पैदावार थोड़ी जी कम हो लेकिन भाव बढ़िया मिलेगा जब आसपास के लोगों को पता चलेगा कि आप और्गेनिक सब्जियां उगा रहे हैं तो लाइन लग जाएगी इसका उधारन ये खेत है यहां पर सुबह से साम तक सब्जियां लेने वालों का ताता लगा रहता है क्योंकि जो मार्केट की सब्जियां आप बोगताओं को प्रेट उन्हें मिलेगा तो दोनों का लाब होगा इसलिए किसानों से मेरा निवेदन है कि आप थोड़ी-थोड़ी करके और गैनिक खेती की तरफ आएं केमिकर फरी सब्जियां उगाएं आपका विलाब और उभोगताओं का फायदा नमस्कार जैहिं अगर आपको यह व